आईए आज डिसकस करते हैं कि कॉंडूम्स के कितने प्रकार हैं, कितने टाइप्स हैं और कितनी विराइटी हैं और कौन सा कब यूज़ करना चाहिए पहली चीज तो ये कि कॉंडूम वैसा ही है जैसे सैनेटरी पैज या मेंस्ट्रल कप इसको मांगने में कोई हिचत नहीं होनी चाहिए पर इसके बारे में सारी जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए कि ये आपको प्रोटेक्ट करता है ना सिर्फ प्रेग्नेंसी से बट बहुत सारे सेक्शुली ट्रांस्मिटेड इंफेक्शन से भी तो कॉंडम की उप्योगिता बहुत जादा है चाहे आप किसी भी एज ग्रूप में है अगर आपको अपने आपको इंफेक्शन से बचाना है तो कॉंडम भी एक तरीका है जिससे आप अपने आपको कही जान लेवा इंफेक्शन जैसे HIV से भी बचा सकते हैं तो कॉंडम से पहली चीज मांगने से एकदम ना जचके और जाने कि इसको ठीक से कैसे इस्तिमाल किया जाता है और तीसरा कितने चाइब के कॉंडम मार्केट में अवेलिबल हैं जिससे आप अपने रिक्वार्मेंट के हिसाब से केमिस से असानी से इसको मांग सकें तो पहली वराइथी है लेटेक्स कॉंडम्स लेटेक्स कॉंडम्स मतलब जो नॉर्मल रेगुलर कॉंडम्स हैं अगर आप कॉंडम मांगने जाएंगे तो आपको यूश्वरी लेटेक्स कॉंडम सी दिये जाते हैं लेटेक्स कॉंडम्स बहुत इजली अवेलेबल हैं काफी cheap है, इनके एक दो side effects है किसी किसी को latex से allergy होजती है, तो उनको ये condoms suit नहीं करते है दूसरा, अगर आप latex condoms use कर रहे हैं, तो आप कुछ भी oil based lubricant नहीं use कर सकते, मतलब आप साथ में coconut oil या petroleum jelly नहीं use कर सकते क्योंकि उससे condom की efficacy कम हो जाती है या उसका failure rate होने का chance जादा रहता है, अगले condoms आते हैं, non latex condoms, जो कि latex की नहीं बनके दूसरे material जैसे polyurethene से बनते हैं, ये थोड़े से महंगे आते हैं, पर ये उन लोगों के लिए जादा better हैं, जिनको latex से allergy है, पर condom तो use करना ही है तो ये दूसरे type के condoms आते हैं, तीसरे condoms होते हैं, बहुत ही commonly आपने नाम सुना होगा, textured condoms जिसे कहते हैं dotted या ribbed condoms, जिसे हम कहते हैं इससे basically condom के उपर कुछ dot-dot से या कुछ texture सा बना होता है, इससे क्या होता है कि आपके जो आपकी condoms, आपकी female partner पो extra pleasure देने के लिए use किये जाते हैं, बहुत साई लोग पुछते हैं कि madame ribbed और dotted में कौन सा अच्छा है, तो ये दोनों ही एक ही काम करते हैं, basically texture बढ़ाते हैं, friction बढ़ाते हैं आप अपनी personal preference के हिसाब से तोनों में से कोई भी use कर सकते हैं, अगले आते हैं, lubricated condoms जिसमें lubrication साथ में लगा होता है, उसका मतलब है, आपको अलग से एक lubricant jelly की जरूवत नहीं है, वो अपने आप में इतना lubricated रहता है कि आपको उपर से कोई भी jelly use करने की जरूवत नहीं है अगले हैं, flavored condoms flavored condoms इसले बनाए गया है, क्योंकि rubber की एक smell सी आती है तो अगर आप oral sex में participate कर रहे हैं, तो ये flavored condoms उस rubbery smell को छुपा देता है, और फिर oral sex के time पे जो दूसरा partner है, उसको दिक्कत नहीं आती है, तो आप कहोगे oral sex के भी time पे condom यूज करना है, तो हाँ, oral sex से भी बहुत सारी sexually transmitted infections transmit हो सकते हैं, तो उस time पे भी condom को जरूर यूज करना है अगले condoms है, ultra thin condoms, ये condoms का thickness काफी कम होता है बहुत सारे लोगों को complain रहता है कि condom की वज़े से उनका sexual pleasure काफी कम हो गया है या satisfaction काफी कम हो गया है उसके लिए ये thin condoms आते हैं जो की thickness काफी कम होती है और वो almost ऐसा लगता है कि condom ना के बराबर है बट वो उतने ही effective है जितने की regular condoms तो ये ultra thin condoms भी आप use कर सकते हैं अगले और सबसे important condoms है female condoms हाँ जी, आपने सही सुना female के लिए भी condoms आते हैं इन्हें हम internal condoms भी कहते हैं इसे female अपने अंदर insert कर सकते हैं although इसकी efficacy male condoms से थोड़ी कम है male condoms 98% of the time effective रहते हैं ये condoms की efficacy थोड़ी कम है बट ये females को एक power देता है कि उनका sexual health उनके हाथ में है चाहे male condoms use कर रहा है नहीं कर रहा है वो अपना ये use करके अपना sexual health का ध्यान खुद से रख सकती है इसके अलावा बहुत सारे all condoms भी available हैं जैसे extra pleasure condoms इसमें usually एक numbing jelly आती है जो की अंदर रहती है condom में वो क्या करती है penis को थोड़ा सा numb कर देती है तो sensation थोड़े से कम feel होते है male counterparts को तो उनका time बढ़ जाता है especially उन लोगों के लिए अच्छा है जिनको premature ejaculation का problem है इसके अलावा नए प्रकार के condoms आते हैं जैसे glow in the dark जो की रात में जलते भी हैं तो इस type के कुछ condoms बहुत easily Indian markets में available है आप अपनी sexual preference के हिसाब से satisfaction के हिसाब से आप इन condoms को chemist से असानी से मांग सकते हैं बिना जिच के और अपनी sexual health को better कर सकते हैं healthy कर सकते हैं और enjoy कर सकते हैं अपनी sex life को अगर आपको इस related कोई भी question हो तो आप comment box में जरूर आवी थांक यू और तन्यमाट